नमस्कार, Capital TV में आपका स्वागत है। कोटा से खबर आई कि तीन तीन छात्रों ने आत्महत्या कर ली। इंजीनियरिंग का एग्जाम हो, मेडिकल का एग्जाम हो, बहुत स्ट्रेस तो है ही, लेकिन इसके पीछे हिंदुस्तान में एक ट्यूशन माफिया भी काम कर रहा है। एक ऐसा माफिया जो न सिर्फ एग्जाम्स के ऊपर, सिलेबस के ऊपर, बल्कि रिजल्ट में भी अपनी दखल रखता है। और इसमें होता यह है कि मेहनत करने वाले स्टूडेंट्स सक्सेसफुल नहीं हो पाते और इन माफिया के चंगुल में, इन माफिया के साथ मिलकर कई सारे लोग अपने आप को उस लिस्ट में शामिल करवा पाते हैं। बहुत सारी चीजें हो रही हैं जो सरकार को पता है, छात्रों को पता है, और जब छात्रों को ये लगता है कि हमारी मेहनत बेकार जाने वाली है, हम तो कभी भी आईआईटी क्रैक नहीं कर पाएंगे, तो नतीजा जो कोटा में हुआ वही होता है। वैसे भी एनसीईआरबी की डाटा ये बता रही है कि जो तैयारी करने वाले छात्र होते हैं उनमें आत्महत्या की संख्या काफ़ी बढ़ती चली जा रही है। कॉम्पिटिटिव एज है और इसमें कोई पीछे रहना नहीं चाहता। बच्चों के दिमाग में ये लगता है कि अगर आईआईटी क्रैक नहीं कर पाए तो ज़िंदगी खत्म हो जाएगी। ये तो बच्चे सोच रहे हैं, सरकार क्या सोच रही है? क्या सरकार को मालूम नहीं है कि हिंदुस्तान में एक ट्यूशन माफिया बहुत बढ़ चढ़कर हमारे बच्चों के जीवन को तबाह करने में जुटा हुआ है? कई सारे सवाल हैं, इन सवालों का जवाब पाने के लिए हमारे साथ Ashwini Upadhyay जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपको खबर का पता चला?
मुझे पता चला और ऐसी कई घटनाएं आ चुकी हैं मनीष जी, आप तो चर्चा कर रहे हैं, बाकी न इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में इस पे चैनल चर्चा हुई, छात्रों के जो सुसाइड हुआ है, न अखबारों में इस पे कोई ऐसा कोई आर्टिकल लिखा गया, किसी ने एडिटोरियल लिखा, न यूट्यूबर्स ने इस पे कोई चर्चा किया। मैंने इसके समाधान के लिए एक पीआईएल फाइल किया है और कोर्ट में चल रही है। केंद्र सरकार के शिक्षा मंत्रालय को, एनसीईआरटी को, सीबीएसई को, आईसीएसई को, दिल्ली सरकार को नोटिस भी हो चुका है, ये आपको गारंटी बता रहा हूं।
ओके।
पांच लाख करोड़ रुपए का कोचिंग का बिजनेस चल रहा है।
पांच लाख करोड़?
यस, एक साल में पांच लाख करोड़ का धंधा है।
एक साल में?
आप उसमें आकाश, फिटजी, बाईजूस, ये जूस वो जूस, जितने जूस वाले हैं सबका जोड़ दिए पांच लाख करोड़ का। साठ हजार करोड़ का तो बाईजूस के आस, साठ हजार करोड़ के आसपास तो बाईजूस का धंधा है साल का, कोचिंग का, ऑनलाइन ट्यूशन का, बाकी चीजों का।
इस देश में जिस तरीके से कोचिंग का जाल फैला हुआ है, ऐसा कोचिंग का जाल न सिंगापुर में है, न अमेरिका में है, न कोरिया में है, न जापान में है, कहीं नहीं है। बच्चे अपनी स्कूलिंग करते हैं, स्कूलिंग करने के बाद वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में चले जाते हैं। भारत में इसको की जरूरत पड़ी? और आप बताइए, 1975 या 1990 के पहले आप बताओ इतनी कोचिंग होती थी क्या? एक दो कोचिंग बड़े बड़े शहरों में हो गई, एक पटना में हो गई, एक दिल्ली में हो गई, एक लखनऊ में हो गई, एक इलाहाबाद में, ऐसे एक आध दो कोचिंग होती थी।
नहीं।
कोई इतना जाल नहीं था, इतना तगड़ा नहीं था। इन कोचिंग माफियाओं ने संबंधित अधिकारियों के साथ सेटिंग करके ऐसी व्यवस्था बना लिया है कि जो एग्जाम में पूछा जाता है वो पढ़ाया नहीं जाता, और जो पढ़ाया जाता है वो पूछा नहीं जाता। तो दसवीं बारहवीं का सिलेबस तय करने वाले अलग लोग हैं, इंजीनियरिंग का, मेडिकल का, क्लैट का, एनडीए का पेपर सेट करने वाले अलग लोग हैं, हो, होंगे भी, स्वाभाविक सी बात होना ही चाहिए। लेकिन अंतर यह हो रहा है कि बारहवीं का टॉपर बच्चा हो, बहुत अच्छा बच्चा हो, पूरा उसको नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं का फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ रटा हुआ है, उसके बावजूद अगर कोचिंग न ले तो वो आईआईटी में सिलेक्शन नहीं होगा, कोचिंग नहीं ले तो उसका एमबीबीएस में सिलेक्शन नहीं होगा, कोचिंग नहीं करे उसका एनडीए में सिलेक्शन नहीं होगा, कोचिंग नहीं करेगा तो क्लैट क्लैट क्वालिफाई नहीं कर पाएगा, कोचिंग न ले तो आजकल तो आईएएस भी नहीं बन पाते बिना कोचिंग के। ये सिचुएशन हो गई। बहुत पावरफुल धंधा चल रहा है इस भारत में, engineering, medical, NDA, coaching, IAS, IPS के नाम पे जो कोचिंग का, और ये इतने पावरफुल है, इन्होंने मंत्रियों को, मंत्रालय को, मंत्री शिक्षा मंत्रालय के सचिवों को, अधिकारियों को, और मैं तो कहता हूं बुद्धिजीवियों को भी इन्होंने खरीद लिया है। इस देश में लोहिया जी ने सबसे पहले मांग शुरू किया था समान शिक्षा की। लोहिया जी उस जमाने में कहते थे उन्नीस सौ पचास, इक्यावन, बावन में कि भारत आजाद हो गया है, देश में समान शिक्षा लागू करिए बारहवीं तक, सब अपनी अपनी मातृभाषा में पढ़ें, गुजरात वाला गुजराती में पढ़े, महाराष्ट्र वाला मराठी में पढ़े, तमिलनाडु वाला तमिल में पढ़े, सिलेबस एक होना चाहिए। और ये आज की डेट में हो सकता है। अगर वन नेशन वन टैक्स हो सकता है तो वन नेशन वन सिलेबस भी लागू हो सकता है। भाई एक कानून है राइट टू एजुकेशन, पार्लियामेंट ने बनाया, उस राइट टू एजुकेशन एक्ट में केवल एक शब्द जोड़ दिया जाए इक्वल, तो उस कानून का नाम हो जाएगा राइट टू इक्वल एजुकेशन। उसमें पढ़ने की उम्र 6 से 14 साल है, उसमें अमेंड करके उसको 18 कर दिया जाए, यानी 6 से 18 यानी 1 से 12वीं हो गया, तो 1 से 12वीं तक समान शिक्षा लागू हो सक-, सकती है। करना क्या है, जैसे आपकी जीएसटी काउंसिल होती है, केंद्र के वित्त मंत्री जीएसटी काउंसिल के चेयरमैन होते हैं, राज्यों के वित्त मंत्री उसके मेंबर होते हैं, ऐसे एक एजुकेशन काउंसिल बना दीजिए, केंद्र का शिक्षा मंत्री उस एजुकेशन काउंसिल का चेयरमैन, राज्यों के शिक्षा मंत्री उस एजुकेशन के काउंसिल के मेंबर, और physics, chemistry, math, zoology, botany, English, Hindi, इनका तो सब्जेक्ट कॉमन हो सकता है ना। भाई फिजिक्स का सिलेबस दिल्ली के लिए अलग क्यों, बंगाल के लिए अलग क्यों? ये तो यूनिवर्सल फिजिक्स होती है, केमिस्ट्री तो यूनिवर्सल सब्जेक्ट है, मैथ यूनिवर्सल सब्जेक्ट है, जूलॉजी बॉटनी यूनिवर्सल सब्जेक्ट है।
अंतर हिस्ट्री की हो सकती है कि भाई ठीक है, गुजरात में अलग हिस्ट्री पढ़ाना है, बंगाल में अलग हिस्ट्री पढ़ाना है, ज्योग्राफी में थोड़ा अंतर हो सकता है। तो मैं कह रहा हूं अगर दस किताबें हैं तो सात किताबें कॉमन हो सकती हैं, तीन किताबें राज्य अपने अपने हिसाब से चला सकते हैं। लेकिन जो मेन कॉम्पिटिटिव एग्जाम वाले सब्जेक्ट है, physics, chemistry, math, zoology, botany, जहां से लड़के इंजीनियरिंग में जाते हैं, मेडिकल में जाते हैं, बैंक में जाते हैं, रेलवे में जाते हैं, बाकी अलग अलग एनडीए में जाते हैं, वो तो कॉमन हो सकता है ना। लेकिन ये Coaching Mafia इस देश में वन नेशन वन सिलेबस लागू नहीं होने दे रहे हैं। इतने पावरफुल हैं, इन्होंने पूरा हाईजैक कर लिया सिस्टम को। स्कूल माफिया नहीं चाहते कि इस देश में one nation one education board हो। आज की डेट में क्या हो रहा है, सीबीएसई अलग पढ़ाता है, आईसीएसई अलग पढ़ाता है, बिहार बोर्ड अलग पढ़ा रहा है, बंगाल बोर्ड अलग पढ़ा रहा है, यूपी बोर्ड अलग पढ़ा रहा है। और सीबीएसई बोर्ड में भी जहां बीस हजार रुपए फीस है वो अलग किताब पढ़ा रहा है, जहां दस हजार रुपए फीस है वो किताब अलग पढ़ा रहा है। दिल्ली में ही सीबीएसई बोर्ड में आपको पचास तरीके की किताब मिलेगी, डिपेंड करता है कि कौन सा पढ़ा।
राइट,
तो सवाल यह है, जब सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम एक हो रहे हैं, नेशनल लेवल पे हो रहे हैं, इंजीनियरिंग का, मेडिकल का, एनडीए का, क्लैट का, आईएएस का, आईपीएस का, और अब तो सीयूईटी भी शुरू हो गया कि यानी जो ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना है उसका एग्जाम भी एक हो रहा है। तो जब एग्जाम एक है, पेपर एक है, तो बच्चों का सिलेबस अलग अलग क्यों? ये कॉमन सिलेबस लागू हो जाए, यूनिफॉर्म एजुकेशन लागू हो जाए, तो इस कोचिंग माफियाओं का धंधा बंद हो जाएगा। लेकिन बच्चे आत्महत्या नहीं करेंगे। बच्चे आत्महत्या इसलिए कर रहे हैं कि जो बच्चे पढ़ते हैं दसवीं बारहवीं में वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा नहीं जा रहा है, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जा रहा है वो बच्चे पढ़ नहीं रहे, उनको पढ़ाया नहीं जा रहा है। अल्टीमेटली पेरेंट्स परेशान, बच्चे परेशान, पूरा परिवार परेशान। लोग पचास हजार रुपए क्या बोलते हैं तनख्वाह मिलती है तो दो बच्चे हैं तो दस दस बीस हजार रुपए उनकी फीस में चला जा रहा है। अगर कॉमन सिलेबस लागू हो जाए तो इन स्कूलों को मोनोपोली मोनोपोली खत्म हो जाएगी। जो बीस बीस हजार रुपए फीस लेने कोई नहीं पढ़ाएगा, सब पांच सौ रुपए वाली फीस स्कूल में पढ़ा लेंगे, दस जहां हजार रुपए फीस लगती है वहां पढ़ा लेंगे। जब जब सिलेबस एक है, पांच सौ रुपए के फीस दे के पढ़ाओ या बीस हजार रुपए फीस के दे के पढ़ाओ, जब सिलेबस एक है तो आदमी बीस हजार रुपए क्यों खर्च करेगा, कर लेगा। दूसरा, जो बारहवीं में पढ़ाया जाएगा जब वही पेपर में आएगा तो बच्चा बारहवीं में अच्छी तरीके पढ़ लेगा, उसको कोचिंग करने की जरूरत ही नहीं। तो ये जो कोटा में इतने खुले पड़े हैं, कोटा में खुले हैं, दिल्ली में हर देश के जितने भी बड़े शहर हैं वहां आपको कम से कम पचास कोचिंग जरूर मिल जाएगी आराम से, पटना से लेके आपको पूरे भारत में मिल जाएगी।
आराम से।
तो इन ये जो कोचिंग की दुकानें चल रही है, दुकानें बंद हो जाएंगी, बच्चा आराम से पढ़ेगा, टेंशन फ्री होके पढ़ेगा, स्ट्रेस फ्री होके पढ़ेगा। जो पढ़ा जो पढ़ेगा वही, भाई बारहवीं का एग्जाम होता है तो बारहवीं के एग्जाम में वही पूछा जाता है जो बच्चा पढ़ता है ना। तो फिर वही जो बारहवीं का बच्चा पढ़ रहा है उसी से आप इंजीनियरिंग में क्यों नहीं पूछ रहे, वही आप सवाल मेडिकल में क्यों नहीं पूछ रहे, वही सवाल एनडीए क्लैट में क्यों नहीं पूछ रहे?
तो कहने का मतलब यह है कि जो एजुकेशन माफिया, जो ट्यूशन माफिया है,
Coaching mafia, tuition mafia, school mafia भी, ये स्कूल माफिया जो अपनी मोनोपोली चला के रखे हैं कि कोई हम बीस हजार रुपये फीस लेते हैं, कोई दस हजार फीस लेते हैं, डीपीएस के नाम पे, रेयान के नाम पे, किसके किसके नाम पे पूरे देश में इन्होंने चेन खोल रखी है। ये स्कूल माफिया पॉलिटिकल पार्टियों से मिले हुए हैं, ये सांसदों को फंडिंग करते हैं, पॉलिटिकल पार्टियों को फंडिंग करते हैं, इसलिए ये one nation one education board नहीं लागू हो रहा है। अदरवाइज सीबीएसई आईसीएसई को मर्ज करके वन नेशन वन टैक्स के तरीके one nation one education board बनाने में क्या दिक्कत है?
कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए,
ऐसे वन नेशन वन सिलेबस में क्या दिक्कत है? भाई मंत्री और संतरी के बच्चे की किताब अलग क्यों होनी चाहिए?
कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
क्लर्क और कलेक्टर के बच्चे की किताब अलग क्यों होनी चाहिए? कांस्टेबल और कप्तान के बच्चे की किताब अलग क्यों होनी चाहिए? अगर, और बड़ा फायदा यह होगा कि स्ट्रेस भी कम होगा, लोगों की जेब पे बर्डन कम पड़ेगा, पेरेंट्स के ऊपर जो इतना बड़ा बर्डन पड़ा हुआ है कोचिंग, एक तो पहले पंद्रह पंद्रह हजार रुपए, दस दस हजार रुपए महीने फीस दे, उसके बाद कोचिंग कोटा भेजे, हॉस्टल का पैसा, फिर तीन तीन लाख रुपए कोचिंग का पैसा। तो पेरेंट्स खासतौर पे मिडिल क्लास तो बर्बाद हो रहा है इस एजुकेशन के चक्कर में, गलत नीतियों के कारण मिडिल क्लास बर्बाद हो रहा है, मिडिल क्लास के पेरेंट्स टेंशन में है, बच्चे सुसाइड कर रहे हैं। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि संसद में इस पे चर्चा नहीं हो रही है, विधानसभाओं में चर्चा नहीं हो रही है, खासतौर पे वो लोग भी नहीं चर्चा कर रहे हैं जिनके आइडियोलॉज, जो आइडियोलॉज थे, चाहे लोहिया जी हुए, चाहे बाबा साहब अंबेडकर हुए थे। बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था समान शिक्षा लागू होनी चाहिए देश में, तब वही विरोध कर रहे हैं।
वही विरोध कर रहे हैं,
लोहिया जी कहते थे समान शिक्षा लागू होनी चाहिए, वो चुप बड़े हुए हैं, मौन है, कभी संसद में सवाल नहीं उठाते समान शिक्षा की दिक्कत क्या है। अगर कश्मीर से कन्याकुमारी सिलेबस एक हो जाए तो सबसे बड़ा जो बेनिफिट ये होगा कि बच्चों के ऊपर स्ट्रेस तो कम होगा। इसका दूसरा जो सबसे बड़ा बेनिफिट होगा, इस देश में कट्टरवाद कम होगा, जिहाद कम होगा, अलगाववाद कम होगा, मजहबी उन्माद कम होगा। पांच लाख स्कूलों में सिखाया जाता है ना कि भाई जो राम को मानेगा वो जन्नत नहीं जाएगा, जो राम की पूजा करेगा वो जन्नत में नहीं जाएगा, केवल अल्लाह ही इबादत के लायक है। ऐसे पांच लाख स्कूल भारत में है ना, तो न, तो नफरत भी सिखाई जा रही है।
चल रहे हैं।
पांच लाख स्कूल ऐसे हैं क्रिश्चियन मिशनरीज के जो ये कह रहे हैं कि केवल यीशु ही प्रेयर के लायक है, बाकी राम और मूर्ति पूजा करना नहीं है। अगर इस्लाम को मानोगे, अल्लाह को मानोगे, तब तो जन्नत में जाओगे, तब जो है नहीं तो तुम तो जहन्नुम में चले जाओगे। दूसरे पांच लाख स्कूल सिखा रहे, अगर यीशु को मानोगे तो तुम्हें हीवन मिलेगा, स्वर्ग मिलेगा, नहीं तुम्हें हेल यानी नरक मिल जाएगा। तो भैया अगर इस देश में समान शिक्षा लागू होगी तो उसका बड़ा बेनिफिट ये होगा, देश में कट्टरवाद खत्म होगा, मजहबी उन्माद खत्म होगा। बच्चा हिंदू का हो या क्रिश्चियन का हो या इस्लाम मुसलमान किसी का हो, वो बारहवीं तक एक सिलेबस पढ़ेगा, एक किताब होगी। सरकार के पास ये भी जांचने का अधिकार होगा कहाँ क्या पढ़ाया जा रहा है। अगर one nation one education board होगा, यूनिफॉर्म एजुकेशन होगा, तो पूरे देश के जो टीचर हैं उनका जो टीटी, उनका टीटी होगा ना, टेस्ट होगा, तो कम से कम उनकी कॉम्पिटेंस एक होगी। अभी तो ये, ये पता ही नहीं कि जो माइनॉरिटी के नाम पे स्कूल चल रहे हैं उन स्कूलों में पढ़ाने वाला कौन है, किताब कौन सी है, कोई ऑडिट का सिस्टम नहीं है।
वो पढ़ा पढ़ा कौन है, सही बात।
सरकार को कुछ पता ही नहीं है कि वहां कौन पढ़ा रहा है, वो भारतीय पढ़ाने वाला है कि बांग्लादेशी पढ़ाने वाला है, वो आतंकवाद पढ़ा रहा है कि जिहाद पढ़ा रहा है, पढ़ा क्या रहा है, सरकार को पता ही नहीं है।
जितने पैशन से आप चीज़ों को बता रहे हैं और जिस हिसाब से इस, इस पीआईएल के ऊपर कोर्ट की तरफ से फ़ौरन उसको चिन्हित किया गया और नोटिस भेजा गया है, तो कब इसकी अगली सुनवाई और कब इसके ऊपर जो है ओके,
मार्च में इस पर दोबारा सुनवाई है। और एनसीईआरटी, सीबीएसई, आईसीएसई, वित्त मंत्रालय, कानून मंत्री और एजुकेशन मिनिस्ट्री सबको नोटिस हो चुका है। केंद्र के जवाब का वेट है और एनसीईआरटी के जवाब का वेट है। हमने यही कहा है, आप सात किताबें कॉमन कर दीजिए, मेन किताबें आप कॉमन करिए, बाकी स्टेट पे छोड़ दीजिए।
स्टेट के ऊपर छोड़ दीजिए।
हाँ, हिस्ट्री अपना स्टेट पढ़ा लेगा भाई, बंगाल वाला बंगाल की हिस्ट्री पढ़ लेगा, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ,
लेकिन बंगाल का बच्चा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ अलग क्यों पढ़े, गुजरात का बच्चा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ अलग क्यों पढ़े? अल्टीमेटली पूछा क्या जाएगा, पेपर तो एक ही है ना, इंजीनियरिंग का, मेडिकल का, एनडीए का सारा पेपर तो एक है। तो जब पेपर एक है तो बारहवीं की किताब अलग अलग क्यों, बारहवीं का सिलेबस अलग अलग क्यों, फिर वन नेशन वन सिलेबस क्यों नहीं?
आपका बहुत बहुत धन्यवाद और उम्मीद करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट आपके इस पीआईएल के ऊपर जो है जल्द फैसला सुनाए, क्योंकि इससे लाखों बच्चों का जीवन उस पर जुड़ा हुआ है,
भाईचारा बढ़ेगा, मजहबी उन्माद कम होगा, देश की एकता अखंडता भी बढ़ेगी। ये एडिशनल फायदे आपको बता रहा हूं। जो आत्महत्या कम होगी, स्ट्रेस कम होगा, पेरेंट्स की जेब पे इतना बर्डन नहीं पड़ेगा, वो तो बेनिफिट है ही है। इसके अलावा दूसरा बेनिफिट ये है, देश की एकता अखंडता मजबूत होगी, साजिश समझता बढ़ेगी, समतामूलक समाज जिसकी बार बार बात होती है, समतामूलक समाज की स्थापना, समरसतामूलक समाज की स्थापना, भाईचारा, एकता, अखंडता, वो सब भी इससे मजबूत होगी।
सामाजिक समरसता जो है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।